क्या आप long video कहीं भी upload करने में दिक्कत हो रहिए क्या आपको घंटो लगता है long video को upload करने के लिए आप बहुत जगाए ऐसा होता है जहां आप long video upload ही नहीं कर पा रहा हैं तो आज से आपकी यह परेसानी दूर नमस्ते मेरा नाम प्रीति वर्मा है मेरा लक्ष है कि कम से कम एक लाख लोगों को digitally उनकी पहचान बनाने में उनकी मदद कर सको, digitally पहचान यानि कि उनका खुद का website होना, उनका ecosystem होना, आज मैं आपको website का ecosystem के लिए, वीडियो को कैसे compress करते हैं, अगर आप website पर वीडियो डालते हैं, तो आपको वहाँ short वीडियो डालना है, जल्दी upload हो जाए और आपका वीडियो upload नहीं हो रहा है, या फिर कहीं और किसी और platform पे आप डाल रहे हैं, YouTube पे डाल रहे हैं, घंटा बर का वीडियो है, बहुत time लग रहा है आपको उस वीडियो को upload करने में, तो इन सभी चीजों से आज आपको पड़ेशानी खत्म होने वाले हैं, तो चलिए, आज मैं आपको बताती हूं कि बड़ा वीडियो भी हम compress करके, 1GB का भी वीडियो compress करके हम छोटा कर सकते हैं, तो मैं अपना screen share करती हूं, यहां पर एक हैंडब्रेक नाम का software है, एक Chrome खोल लेंगे, Chrome में जाके, Chrome में जाके, यहां हैंडब्रेक नाम का software है, जिसे हम, यह देखें, यहां के, इसे हम click करेंगे, यह, देखें, यहां हैंडब्रेक क्लिक के आ रहा है, और यहां पर आप मेरा क्रसल देख रहे हूंगे, यहां पर यह इसका logo है, इस बात का धेहन रखिएगा कि जो भी आप है इसका logo यहां पर फ्री है, आप इसे फ्री अपलोड कर सकते हैं, यहां जाएंगे, और यहां से डाउनलोड करेंगे, देखें, इट्स फ्री लिखा हुआ है ने नीचे में, यहां से इसे हम डाउनलोड कर लेंगे, देखें, यहां पर डाउनलोड हो रहा है, आप देखें, नीचे में करसल मेरा दिखरा होगा आपको यहां पर डाउनलोड बोना है लेकिन मेरे पास पहले से अल्रेडी डाउनलोड है तो इसमें टाइम को हम बरबाद नहीं करते हैं और फटा-फट से अपने डाउनलोड में चलते हैं यह देखिए यह मेरा पहले से यह डाउनलोड कि हुआ है अगर डाउनलोड करने लगेंगे तो थोरा सा टाइम लगेगा जब हम इसे ओपन करेंगे तो यहां पर ड्रॉप और फाइल रहेगा यहां पर फोल्डर बैच और यहां फाइल आएगा तो फाइल हमें सेलेंट करना है फाइल में आपे देखिए एक किता है 17.7 MB का व लीडियो 1 इसे हम यहां से ड्रेग पहलेंगे अब यहां सब्सक्राइमरी में बहुत सर चीज इसे हम कुछ नहीं करेंगे ऐसे को द्रेटबर में भी इससे केम सोर्श करते कि आपका वीडियो का जो क्वालीडी है वह ठीक रहे, वह खड़ाब नहीं हो, यहां पर जाने के बाद, यह है variable format, तो इसे हमें constant format पर कर देना है, अब यहां non है, यहां inroad profile, incode profile है, इसे हमें main पर है, इसे auto पर कर देना है, और यहां incode label है, यह 4.0 पर है, इसे भी हमें auto पर कर देना है, उसके बाद, उसके बाद क्या करना है, यहां पर constant quality है, जो कि 22 है, आप इसे 30 कर लीजेगा, 29 भी होगा तो कोई दिकत नहीं है, लेकिन 30 कर लीजेगा, तो अच्छा है, अभी क्या करेंगे, audio में जाएंगे, audio में कुछ चेंगे नहीं करेंगे, अभी कुछ चेंगे, चैप्टर में भी कोई चेंगे नहीं करेंगे, अभी यहां पर हमारा एक URL है, save as, यह पूछ रहा है हम से कि हम कहां इसे save करेंगे, तो यहां browse करेंगे, और यहां देख, क्या करते हैं हम, यहां पर compress टाल देते हैं, ठीक है, ताकि हमें पता चलेंगे, और इसे यहां पर देखें, यहां पर start encode है, तो इसे हम क्लिक कर लेंगे, जब इसे क्लिक करेंगे, तो यह देखें, नीचे में हमारा डाउनलोड हो रहा है, 12%, यह छोटा वीडियो है, इसलिए जल्दी से डाउनलोड है, अगर आपका 1GB या 2GB क्या होगा, तो उसमें थोड़ा सा लगे रहा, यह देखें, यहां पर डाउनलोड हमारा वीडियो हो रहा है, मैं छोटा वीडियो ली हूँ ताकि आपको यह जल्दी से पता चल जाए और आप इसे अराम से कर सकें, यह हमारा वीडियो डाउनलोड हो चुका है, यहां देखें, पुइन फिनिश्ट है, अभी क्या करेंगे, फिर से हम अपने डाउनलोड में जाएंगे, वीडियो में, और आप यहां पर देखिएगा, यहां एक इसे कट कर लेते हैं, इसे कॉपी कर लेते हैं, और इसे डेश्टाप पे लेके चलते हैं, ताकि आपको कंप्रेजन समझें, यह देखिए, यह हमारा पहले का वीडियो था, 17.7 MB, यहां वीडियो नंबर वन है, और यह कंप्रेज किया हुआ वीडियो, देखिए, 7.92 MB, आप देख रहे हैं, और दोनों की क्वालीटी आप देखिए, यह कंप्रेज किया हुआ है, आपको मैं दोनों की क्वालीटी दिखाते रहीं, देखिए, यह देखिए, यह आप देख रहे हैं, अभी चलते हैं हम, यह कंप्रेज किया हुआ है, यह आप देखिए, यह वाला वीडियो ले लेते हैं इसकी क्वालीटी को भी देखिए क्वालीटी में आपको कोई भी अंतर नहीं आएगा आप जाहे तो दोनों ही देखिए हैं क्वालिटी में आपका कोई भी अंतर नहीं आएगा तो इस तरह से हम बड़े वीडियो को छोटा करके उसे कहीं भी अप्लोड कर सकते हैं बहुत जगह पर होता है हमारे पास की हमें एक 10 MB का ही वीडियो अप्लोड करना है लेकिन हमारे पास वीडियो उसका 50 MB का है 100 MB का है तो उसे हम कंप्रेश करके छोटा कर सकते हो और उसे उस जगह पर अप्लोड कर सकते हैं तो आज आपने जाना है कि बहुत ही कम समय में आप अपने वीडियो को कहीं भी अप्लोड कर सकते हैं समय का बचाओ कर सकते हैं जब आप फिरी समय में हो तो आप वीडियो को कंप्रेज करके रख लीजिए और जिस तिन भी आपको वीडियो डालना है जहां भी डालना है आराम से डाल सकते हैं तो इसी तरह के और भी वीडियो लेके मैं आती रहूंगी अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और सेर कीजिए ताकि जो लोग नहीं जानते हैं वह भी इसे जान सके और इसका फायदा उठा सके हैं मिलती हूं नेक्स्ट वी ये बाई थैंक यू